ओबीसी आरक्षण रद्द हो गया है। इसका बड़ा असर जहां राज्य में घोषित पंचायत चुनाव पर पड़ा है, वहीं नवी मुंबई मनपा के आगामी चुनाव पर भी इसका व्यापक असर पड़ने वाला है। ओबीसी आरक्षित सीटों के ओपन होने से जहां मुकाबला बढ़ गया है, वहीं कई कैंडिडेट चुनाव से बाहर हो गए हैं। हालांकि कई दिग्गज नगर सेवक जो रिजर्वेशन के कारण प्रभाग छोड़कर दूसरे वार्ड से चुनाव लड़ने की तैयारी में थे, इस नए समीकरण का नवी मुंबई मनपा चुनाव पर क्या असर होगा, देखिए हमारी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
ये ओबीसी कैटेगरी के लोगों के खिलाफ अन्याय है ये। तो मेरे ख्याल से आरक्षण हो या ना हो, यहाँ इलेक्शन लेने में कोई हर्ज नहीं है।
महाराष्ट्र में ओबीसी के राजनीतिक आरक्षण पर बवाल मचा है। इसका असर महानगर पालिकाओं के चुनाव में उन लोगों को होने वाला है जो आरक्षण के सहारे जीत का सपना देख रहे थे। सबसे अधिक चर्चा नवी मुंबई महानगर पालिका चुनाव को लेकर है, जिसमें 27% सीटों पर ओबीसी प्रत्याशी चुनाव लड़ने वाले थे, लेकिन अधर में लटके ओबीसी आरक्षण ने उन्हें आरक्षित उम्मीदवारी की बजाय ओपन में चुनाव लड़ने के लिए मजबूर कर दिया है।
ये 27% जो आरक्षण है ओबीसी का, तो यहाँ का जो लोकल लीडरशिप है वो ऑलरेडी इतना प्रभावी है कि विदाउट रिजर्वेशन भी वो लोग ओपन कैटेगरी में चुन के आते हैं। और लोकल इलेक्शन में पर्सनल मेरिट, इंडिविजुअल मेरिट और इंडिविजुअल कैपेसिटी के हिसाब से लोग चुन के आते हैं। तो ये आरक्षण का असर न्यू बॉम्बे में होगा नहीं।
चुनावी अंकगणित पर नजर डालें तो आरक्षण के तहत नवी मुंबई मनपा की 122 सीटों में से कुल 36 सीटों पर ओबीसी कैंडिडेट को चुनाव लड़ने का मौका मिलने वाला था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनका सपना चकनाचूर कर दिया। यानी 27% सीटें अब ओबीसी आरक्षण से मुक्त होंगी तो वहां जातिगत उम्मीदवार की बजाय कोई भी चुनाव लड़ सकेगा। वरिष्ठ पत्रकार विश्वरथ नायर मानते हैं कि इसका असर भले ही चुनाव पर नहीं होगा, लेकिन संवैधानिक अधिकारों पर पड़ेगा, जो सामाजिक परिप्रेक्ष्य में सही नहीं है।
ये आरक्षण रद्द हुआ, it is purely on technical ground, मतलब इसमें कोई डेलिबरेट या कोई किसी को दोषी ठहराने का मतलब नहीं। हाँ, इतना है कि ये काम जो होना चाहिए तो हुआ नहीं और ये ओबीसी कैटेगरी के लोगों के खिलाफ अन्याय है ये। तो जल्दी से जल्दी ये आरक्षण का जो अधिकार है इनको जल्दी से जल्दी वापस देना चाहिए।
गौर कीजिए, एक बार फिर वार्डों के आरक्षण की घोषणा होने वाली है। बताना मुश्किल है कि कौन सी सीट ओपन होगी, लेकिन उससे पहले बीते साल 2021 के आरक्षण पर नजर डाल लीजिए। दीघा प्रभाग 2 रामनगर और शिवसेना नेता विजय चौगुले की चिंचपाड़ा प्रभाग 7 की सीट के साथ ही वार्ड नंबर 8, 9 और 12 की सीट ओपन हो गई थी। रबाले के आम्बेडकर नगर, पंचशील नगर प्रभाग 19 और 20 की 2 सीटें सबसे अधिक सुर्खियों में रही, जहां आरक्षण होने से पूर्व मेयर सुधाकर सोनावणे पावने वार्ड 48 से चुनाव लड़ने की तैयारी में थे। हालिया महापौर जयवंत सुतार का प्रभाग 81 सिरौने गांव भी ओपन हो गया था। रिजर्वेशन के कारण वे भी वार्ड 80 में चुनाव लड़ने की तैयारी में थे। कमोबेश ऐसी हालत 16 वार्डों में थी, जहां आरक्षण के चलते कई दिग्गजों को दूसरे वार्डों में जाने की नौबत आ गई थी। वरिष्ठ पत्रकार विश्वरथ नायर मानते हैं कि चुनाव तो हो रहे हैं, लेकिन एक तबके को उसके संवैधानिक आरक्षण से वंचित रखकर चुनाव कराने का कोई औचित्य नहीं है।
जो नॉन ओबीसी है वो भी अपना टिकट क्लेम कर सकता है, लेकिन आरक्षण का जो रद्द होने का भी एक जो कारण है, it is a failure कि हम लोग ने उसका एम्पायरिकल डाटा तैयार किया नहीं। ओबीसी का कितने ओबीसी है स्टेट में, वो जो डाटा है वो प्रोवाइड नहीं किया स्टेट गवर्नमेंट ने, इसके लिए ये आरक्षण रद्द हुआ कि ये काम जो होना चाहिए तो हुआ नहीं और ये ओबीसी कैटेगरी के लोगों के खिलाफ अन्याय है ये।
फिलहाल ओबीसी आरक्षण पर महाविकास आघाड़ी सरकार पसोपेश में है। सुप्रीम कोर्ट के सख्त निर्देश के बाद सरकार मजबूरन चुनाव की तैयारी में जुटी है। वार्डों के आरक्षण की कवायद उसका संकेत है, लेकिन अंदर खाने खबर यह भी है कि सरकार किसी भी तरह चुनाव को तब तक टालना चाहती है जब तक कि ओबीसी आरक्षण का कोई राजनीतिक समाधान नहीं मिल जाता। Bureau report, TV1 India. Latest updates और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।